साथियों जब मैं सुजावों की बात करता हूँ तो आपके सामने खुला आसमान है हमें देश में एक ऐसी अमरित पीडी को तयार करना है जो आने वाले वर्षों में देश की करनधार बनेगी जो देश को नेत्रुत्व और दिशा देगी हमें देश के एक ऐसी नवजवान पौध को तयार करना है जो देश हीत को सर्वो परी रखते जो अपने कर्तवियों को सर्वो परी रखे हमें सिर्फ सिख्षा और कौशल तक ही सिमित नहीं रहना है एक नागरिक के तौर पर चोबीस सो घंटे देश के नागरिक कैसे सजग रहें इस दिशा में भी प्रयास बढ़ाने आवश्चक है हमें समाज में वो चेतना लानी है कैमेरे लगे हो या न लगे हो लोग ट्राफिक की रेड लाइट जंप न करें लोगों में कर्तव्य बोद इतना ज्यादा हो कि वो समय पर दफ्तर पहुंचे अपने दाइत्वों को निभाने के लिए आगे बढ़कर काम करें हमारे हाँ जो भी प्रोडक्ट बने उसकी क्वैलिटी इतनी बहतर हो कि मेड इन इंडिया देकर लेने वाले का गर्व और बढ़ जाए जब देश का हर नागरिक जिस भी भूमी का में है जब वो अपने कर्तव्यों को निभाने लगेगा तो देश भी आगे बढ़ चलेगा अब जैसे प्राकुर्तिक संसाधनों के इस्तिमाल से जुड़ा विशे हैं जब जल संरक्षन को लेकर गंबीरता बढ़ेगी जब बिजली बचाने को लेकर गंबीरता बढ़ेगी जब जरती मा को बचाने के लिए केमिकल का इस्तमाल कम होगा जब पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जादा से जादा इस्तमाल के प्रती गंबीरता होगी तो समाज पर देश पर हर छेत्र में बहुत जादा सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा मैंसे कितने ही उदाहर आपको गिना सकता हूं आप भी मानेंगे कि छोटी छोटी बाते हैं लेकिन इनका इंपैक बहुत बड़ा होता है कि स्वच्षता के जांतोरन को नई उर्जा कैसे की जाए इसके लिए भी आपके सुझाव एहम होंगे हमारे युवा आदुनिक लाइफट्राइट के साइड इपेट का मुकाबला करें इसके लिए आपके सुझाव एहम होंगे बोबाई की दुनिया के अलावा बहार की दुनिया भी देखे ये भी उतना ही जरूरी है एक सिख्षक के तौर पर आपको ऐसे कितने ही विचारों की सीडिंग सीडिंग वर्तमान और अगली पीडी में करनी है और आपको खुद भी अपने विद्यार्थियों का रोल मॉडल बनना है देश के नागरीक जब देश के हित की सोचेंगे तभी एक ससक्त समाज का निर्मान होगा और आप भी जानते हैं कि जिस तरह समाज का मानस होता है वैसी ही जलक हमें शासन प्रशासन में भी नजर आती है मैं अगर शिक्षा के खेत्र की बात करूँ तो उससे जुड़े भी कितने ही विशे हैं तीन चार साल के कोर्श के बाद हमारे सिक्षन संसान प्रमान पत्र देते हैं डिग्रियां देते हैं लेकिन क्या हमें ये सुनिशित नहीं करना चाहिए कि हर छात्र के पास कोई न कोई स्किल अनि वार्य रुप से हो ऐसी चर्चाएं इससे जुड़े सुझाव ही विक्सीद भारत की यात्रा का मार्ग स्पष्ठ करेंगे इसलिए आपको अपने हर कैंपस हर संस्थान और राज्य के स्तर पर इन विशों पर मंतन की एक व्यापक प्रक्रिया के रुप में आगे बढ़ना चाहिए